तो आएंगे तो नाओ टॉकिंग बाउट बिलू पॉवर्टी लाइन ठीक है यह हमने पिछले टॉपिक में देखा था इट इस अ क्राइटीरिया फॉर यूमन पॉवर्टी इंडेक्स हमें पॉवर्टी लाइन उसके नीचे जो भी होते हैं वो एच्पिय में आते हैं ठीक है अब हमें प्वता होना है चीए कि हम कब कहेंगे कि कोई बीपील के नीचे है या नहीं है मतलब इपील पर है नहीं है तो इसके लिए सबसे पहले जो क्राइटिरिया रहेगा क्या हम कैसे डिट्रमाइन करेंगे तो अब्विसान भात है पॉवर्टी इंकम पर कैपिटा से डिट्रमाइन होगी म्हês आभ परना विल बीडा क्राइटिरिया ुछ तो यदि रूरल एरियाज की बात की जाए नब रंग्राजन कमिटी के according रंग्राजन कमिटी का formation हुआ था यह मैं पता हो ना चीए actually है न यह नाम जो भी है रंग्राजन कमिटी क्योंकि इसी की ने decide किया था income per capita का basis यह बनी थी 20 रंग्राजन कमिटी ने decide किया था और यह उसी के standards है कि रूरल एरियास में यदि किसी भी person की daily income we are talking about daily income per day ठीक है यदि रूरल एरियास में 32 रूपीज पर देसे कम है तो इत विल बिंग्लूदेड इन बीपील और यदि अर्बन अरियास की बात की जाये तो वहां पे लेस दन 47 रूपीज per day okay so it is the criteria of income for BPL now in some countries there are other criteria used also and what are they so it is calorie intake okay इसके बारे में भी हमें knowledge होनी चाहे calorie intake is also used somewhere in India ठीक है यह क्या है यह simple सी चीज है फिर से हम BPL की बात कर रहे हैं तो यदि rural areas में फिर से हम इसी type से classify करेंगे rural areas में जो calorie intake का standard माइन रखा गया है वो है 2400 kilo calories per day ठीक है यदि इस से कम है तो इसे include करेंगे इनसान को परसन को अपन BPL में और urban areas के यदि बात के जाए तो how much is ठीक है urban areas में कम है यह कितना 2100 kilo calories per day so this is what we must know about BPL इसको एक बार reading बार लेते हैं ठीक है यह definitions है rural areas में per capita calorie intake के हमने बात कर ली ठीक है यह हमें क्रॉस नहीं करना चाहिए बिकॉज यदि इसके बारे में में बात के हैं ठीक है तो यह according to Tendulkar committee ठीक है अब जो latest चल रहा है वो है according to रंगराजन committee ठीक है और इसके according यह कितना है इसे तो घरदिया गया है rural areas में 32 rupees per day और urban areas में 47 rupees per day ठीक है और यदि world bank की बात की जाए इसके बारे में भी पता होना चाहिए world bank क्या कहती है world bank कहती है कि extreme poverty में अपन किसी को मानेंगे जब कोई किसी की per day की income कितनी है 1.5 dollar per person per day से कम extreme poverty 1.25 dollar और यदि moderate poverty की बात की जाए तो वह होगी less than 2 dollar ठीक है यह world bank क्या है criteria major यह अपने को यह चीज़ पता होना चाहिए so that was all about BPL let's close this